कंसंट्रेशन ऑफ यूरिन, इसकी चर्चा करेंगे। हमने आपको बताया था कि जो यूरिन तैयार हो रही है, जो फिल्ट्रेट है, फिल्ट्रेट इन कलेक्टिंग डक्ट, ये कैसा था? Collecting duct is hypotonic, hypotonic to blood plasma, और इसका जो कंसंट्रेशन है वो 200 मिली ऑस्मोल पर लीटर है। ये कंसंट्रेशन है। जबकि आपको पता है कि जो ब्लड प्लाज्मा का कंसंट्रेशन होता है वो कितना है? वो 300 है। तो ब्लड प्लाज्मा 300 है और ये 200 है, इसका मतलब ये कैसा है? ये हाइपोऑस्मोटिक है, हाइपोटोनिक या हाइपोऑस्मोटिक है, और 200 मिली ऑस्मोल पर लीटर इसका कंसंट्रेशन है, राइट। ठीक। अब आपको पता है कि मैमल्स और बर्ड में क्या होता है। Mammals and birds excrete the concentrated urine. Mammals and birds excrete the concentrated urine. कुत्ता रखने में इतनी प्रॉब्लम है घर में, बाहर करते हैं साला वहाँ से बोलता है, अब यहाँ बाँध दिया तो यहाँ चिल्लाएगा। Mammals and birds excrete the concentrated urine. Mammals में और बर्ड में यूरिन जो डिस्चार्ज होता है वो कंसंट्रेटेड यूरिन होता है, ठीक है। और इसका जो कंसंट्रेशन होता है वो कितना होता है? इट्स कंसंट्रेशन इन मैन कितना होगा? It is 300 multiplied by 4 time equals to 1200 milli osmole per litre. ये कंसंट्रेशन है इसका, 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर है ये, ठीक है। आप कह रहे हैं कि जो यूरिन यहाँ पर कलेक्ट हुई है इसको हम डाइल्यूट यूरिन कहते थे, और डाइल्यूट यूरिन का कंसंट्रेशन कितना आ रहा है? 200 मिली ऑस्मोल पर लीटर आ रहा है। और हम एक्सक्रीट कितना कर रहे हैं? 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर वाला यूरिन डिस्चार्ज कर रहे हैं। तो कंसंट्रेशन कितना गुना हो गया? डाइल्यूट यूरिन का 6 गुना हो गया और प्लाज्मा का 4 गुना हो गया। इतना कंसंट्रेट यूरिन डिस्चार्ज करते हैं। लेकिन हमने पैदा कितना किया है? 200 वाला, और डिस्चार्ज कितना करना है?
इस समय यूरिन है कहाँ पर? इस समय ये यूरिन कलेक्टिंग डक्ट में है। वहाँ से जब हम डिस्चार्ज करेंगे तो ये 1200 मिली ऑस्मोल पर लीटर का हो जाएगा। तो ये छः गुना कंसंट्रेशन कहाँ से आता है? जिस मैकेनिज्म से ये 200 वाला 1200 में कन्वर्ट होता है, हम उसे क्या कहते हैं? It is known as the concentrated urine. क्या होता है ये? ये कंसंट्रेटेड यूरिन होता है। और यूरिन के कंसंट्रेशन की इस मैकेनिज्म को हम नाम क्या देते हैं? It is known as, it is known as the concentration of urine. ये कैसे होता है इसके हम अगले सेगमेंट में अभी देख रहे हैं।